सो हे गाईस तो कैसे हो आप सब तो पहले ही बता देता हूँ कि इस चैनल बे बहुत दिनों के बाद एक लॉंग वीडियो अपलोड हुआ है तो इसके लिए आज मैं आप सभी के लिए लाए हूँ एनिमे टॉप डॉप सिक्रेट की पहला एपिसोड तो बने राना वीडियो क के एंड तर तो पहले ही बता देता हूँ कि इस वीडियो में मैंने कुछ ऐसी चीज़े एड करी है ना जिसको फैली बार सुनकर मैं भी चौक गया था जैसे कि क्या आपको पता है कि नोबिता का एक्चॉल एज कितना है अरे आपको छोड़ो ये तो गूगल को भी नहीं प फसने लगोगे असल में नोबिता बच्चे की गेट अप में एक अंकल है अगर आप मेरी तरह ही डोरी मॉन का बिक फैन हो तो आपने डोरी मॉन का ये एपिसोड तो जरूर देखा होगा जिसमें बड़े होने के सोच में डोरी मॉन से कुछ गैजट्स चुरा कर नोबिता सुनसन आइलेंड में चला जाता है बट वहां से बापस अने का कोई भी रास्ता नहीं था सो नोबिता वहां पर अकला ही फस गया और वहां पर ही वह वह 20 साल तक डोरी मॉन के लिए वेट किया और तब तक नोबिता 20 सल का हो चुका था और जब वह बापस आया तो डोरी को यूज कर कर वह वापस अपनी डियालेज में आ गया था तो अब जो हैं वह सिंचन फैंस के लिए एक बहुत बड़ी निउस है मतलब समझ लो की बहुत सालों के बाद यह आया है सिंचन का जो निव एपिसोड से वह आप रात में यारा बजे हंगामा पे दिखाया जा र बात कर लेते हैं एक और निउस की आपने टॉज स्टूडी कार्टून दो देखा ही होगा तो यारो इस उसी सीरीज का एक और नया मूबी आ रहा है यह मेंली बे से लाइट इयर्स के उपर और इस मूबी का नाम भी है लाइट इयर्स और यह रिलिस होने वाली है जुन दो करता है और यह है इसका रियल इमेज़ेस वैसे ही इस सीरीज का जो एक और करेक्टर आमारा है वो कोगागाउ से आया है और यह भी रियल में एक्जिस्ट करता है और देखो इसका रियल पिक्चर्स अब आते हैं एक क्वेस्टिन की तरफ क्या आप जानते हो कि डोरीमान में सबसे समझदा क्यारेक्टर्स कौन है वो है नोबिता की नए दुनिया में दिखाई जाने वाले ये कीडे जिसे गलती से नोबिता ने समझदार बना दिया था और यह सब आगे चलके 22nd सेंचुरी के इंसनों से भी ज्यादा समझधा हो जाते है तो यादो ये था आज का फांड इंसे वीडियो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और अगर चैनल पे नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राब करना मत भूलना मिलते हैं अगले वीडियो में गुडबाइ